हाय दोस्तों, आज मैं फिर आ गया हूँ लघु प्रेम कहानी पार्ट चार लेकर। तो चलिए बिना देर किए ही शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं भूला नहीं सकता मेरा पहला प्यार। मैं तब 16 साल का था जब मेरी मुलाकात उससे हुई थी। मैं उस समय अपने घर के पास क्रिकेट खेल रहा था। वह मेरी दूर की रिश्तेदार लगती है और मुझसे एक साल बड़ी भी है। हम हर दिन एक दूसरे से हर तरह की बातें शेयर किया करते थे। किसी दिन एक दूसरे से मिले नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता था। वह अक्सर मेरा इंतजार किया करती थी। उसके रिलेटिव्स इस बात पर उसकी खिंचाई भी किया करते थे कि मैं आ जा रहा हूँ या नहीं, क्योंकि उन्हें हमारे बारे में पता था और मंजूर भी। लेकिन इसी बीच में उसके एक दूर के रिश्तेदार ने विलन की भूमिका निभाई। वह मेरे खिलाफ उसे भड़काना शुरू कर दिया। मुझे पता नहीं कि वह क्यों और कैसे उस पर इतना यकीन करने लगी कि मेरा प्यार छोटा पड़ता गया। बस होना क्या था, धीरे धीरे हमारे रिश्तों में दरार ही गई। आखिरकार उसने उसी लड़के से शादी भी कर ली और अब तो उसके तीन बच्चे भी हैं। बाद में मैंने भी शादी कर ली और मेरे भी दो बच्चे हैं। उसने जो इल्ज़ाम मुझ पर लगाए थे, उसके लिए मैंने उसे माफ़ कर दिया है। क्योंकि वह मेरा पहला प्यार है, इसलिए मैं कभी भी उसे भुला नहीं सकता। एक बार तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। एक्स, तुम कैसे हो? वैलेंटाइंस डे तुम्हें बहुत बहुत मुबारक हो। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। पता नहीं क्यों मैं आपको एक पल के लिए भी नहीं भूल पा रही हूँ। मैंने आपको भुलाने की बहुत कोशिश की, पर हमेशा ऐसा लगता है कि आप यहीं कहीं हो, मेरे पास। मैं नहीं जानती कि हमारे बीच क्या है, पर जो भी है मुझे वह स्पेशल बनाता है और आपको मेरे लिए स्पेशल बनाता है। मैं हमेशा यही चाहती हूँ कि आप खुश रहो और हमेशा हम एक दूसरे के टच में रहें। पर आपने कहा था कि यह संभव नहीं है। मैं जानती हूँ कि यह पॉसिबल नहीं है, पर फिर भी मैं यही चाहती हूँ। प्लीज़ आप मुझे गलत मत समझो, आप खुश रहने की कोशिश करना। मैं आपको कभी नहीं भूल सकती, यही सच है। मुझे नहीं पता कि हमारे बीच क्या रिलेशन है जो मुझे बार बार आपसे बात करने और आपका ख्याल रखने को कहता है। मुझे याद है कि आपने मुझसे कहा था कि मैं अच्छा सा लड़का देखकर शादी कर लूं, पर मैं यह नहीं कर सकती हूँ। मैं जानती हूँ कि मैं किसी के भी साथ खुश नहीं रहूंगी, क्योंकि मेरी कुंडली में यही लिखा है। पर जब मैंने अपने लिए आपका प्यार देखा तो मुझे लगा कि मैं बस आपके साथ ही खुश रह सकती हूँ और किसी के साथ नहीं। यही वजह है जो मैंने आपके साथ अपनी शादी की बात सोची, पर अफसोस मेरी ये तमन्ना पूरी ना हो सकी। मैं आज भी यही सोचती हूँ कि जब आपको मेरी फैमिली ने घर बुलाया था तब आप क्यों नहीं आए। आपने कह दिया था कि कुछ ज़रूरी काम है। क्या काम किसी की ज़िंदगी से ज़्यादा ज़रूरी होता है? आपने कहा था कि कभी भी मेरी ज़रूरत हो तो प्लीज़ मुझे कहना, पर मैं ये कैसे मान लूँ कि जब मुझे आपकी ज़रूरत होगी तब आप मेरा साथ देंगे? क्योंकि जब ज़रूरत थी तब आपने मेरा नहीं, उस लड़की का साथ दिया जिसने हमारे बीच लड़ाई करवाई। मेरी नज़रों में आपको और आपकी नज़रों में हमें गलत बनाया। फिर भी मैं जानती हूँ कि आप बहुत अच्छे हो। आपको पता है कि मैं हमेशा आपके टच में क्यों रहना चाहती हूँ, क्योंकि फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड होने के बावजूद आप बिल्कुल देशी हैं, मेरी तरह।
जैसा लड़का मुझे चाहिए, आप बिल्कुल वैसे ही हैं, कोई घमंड नहीं है आप में। हर पल आपकी ही यादों में खोई रहती हूँ। प्लीज़ हमेशा खुश रहना और मुझे कभी मत भुलाना। दिल्ली आओगे तो मुझे अपना पता ज़रूर देना, मैं उसका कोई गलत इस्तेमाल नहीं करूँगी। और हाँ, मुझसे एक बार ज़रूर मिलना, क्योंकि मरने से पहले एक बार और आपसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। आप मदो माफ़ करेंगे ना? चैटिंग के बाद हो गया है प्यार। एक्स नाम है उसका, जिससे मैं बहुत प्यार करता हूँ और वह भी मुझे उतना ही प्यार करती है। शायद हमारी किस्मत में मिलना नहीं लिखा है। दरअसल वह बहुत मजबूर है अपने हालात से। हमारी पहली मुलाकात चैटिंग के ज़रिए हुई थी और पता भी नहीं चला कि हम कब एक दूसरे के करीब आ गए। एक दिन उसने अपना फ़ोन नंबर दिया और तब से हम फ़ोन पर घंटों बातें करने लगे। फिर एक दिन हमने तय किया कि हम कहीं मिलते हैं। मैं मुंबई में रहता हूँ और वह इंदौर में। इस साल 10 जनवरी को मैं उससे मिला भी। क्या बताऊँ, एक तो पहले से ही मैं उससे प्यार कर बैठा था और मिलने के बाद तो मैं उसका कायल हो गया। पता नहीं कि वह सुंदर है या नहीं, पर मुझे बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। उसका कद पाँच फुट दस इंच है, आँखें बड़ी बड़ी और खूबसूरत। बस एक बार ही मिले हम, लेकिन उस मुलाकात को मैं कभी नहीं भूल सकता। सुबह दस बजे से रात के साढ़े आठ बजे तक मैं उसके साथ था। उसने मुझे पूरे इंदौर की सैर करा डाली। अपने फेवरेट आइसक्रीम पार्लर में ले जाकर उसने मुझे फालूदा आइसक्रीम खिलाई। फिर वह अपनी बचपन की फ्रेंड के यहाँ भी मुझे लेकर गई। हमने साथ में तारे ज़मीन पर फ़िल्म भी देखी। सच कहूँ तो उसके साथ बिताया हर एक पल मेरे दिमाग में घूमता रहता है। आज भी लगता है मानो मैं उसके साथ ही घूम रहा हूँ। बहुत ज़्यादा भावुक लड़की है वह। फ़िल्म देखते देखते रो पड़ी थी, पर खुद को हमेशा मज़बूत दिखाने की कोशिश करती है। जो कुछ भी हमारे साथ हुआ वह नहीं होना चाहिए था, क्योंकि हम कभी मिल नहीं सकते हैं। तो क्या हुआ? क्या हमारे रिश्ते को किसी बंधन की ज़रूरत है? नहीं, हमारा प्यार सच्चा है और हमें प्यार को किसी भौतिक बंधन की ज़रूरत नहीं है। वह बहुत कोशिश करती है कि मुझसे दूर चली जाए, पर हर बार नाकामयाब होती है। मैं भी चाहता हूँ कि उसकी लाइफ से चला जाऊँ, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। वह बहुत रोती है क्योंकि वह भी मेरे बगैर नहीं रह सकती। पर फिर भी उसे सब भूलना ही पड़ेगा। उसको उसके परिवार वालों की बहुत टेंशन रहती है। उसकी दो छोटी बहनें हैं, उन दोनों की भी ज़िम्मेदारी उस पर ही है। ऐसे में वह कैसे मेरा साथ दे सकती है? हमारा मिलना कभी संभव नहीं हो पाएगा, लेकिन सच तो यह है कि हम एक दूसरे के बिना अधूरे हैं और यही हमारे रिश्ते की सच्चाई है। नहीं भूल पाऊँगा उस स्पर्श को। यहाँ मैं अपनी ज़िंदगी की कुछ हसीन यादों को आपके साथ बांटना चाहता हूँ। मैं जब स्कूल में था तब मुझे एक लड़की काफ़ी अच्छी लगती थी। वह मेरे घर के पास वाली बिल्डिंग में ही रहती थी, पर मैं उसके यहाँ कभी गया नहीं था। वह लड़की भी मेरी ही बस में जाती थी। एक दिन बस के आते ही मैं और मेरा भाई उस बस में चढ़ गए। तभी कुछ ऐसा हो गया जो शायद नहीं होना था। बस नब्बे की स्पीड से चल रही थी कि अचानक मेरा हाथ फिसला और मैं उसी लड़की की गोद में जा गिरा। वहाँ मौजूद सभी लोग खूब ठहाके लगाकर हंसने लगे, पर उस लड़की ने मुझे एक शब्द नहीं कहा। ऐसा लगा जैसे बनी बनाई बात बिगड़ गई हो। पर अगले ही दिन उस लड़की ने मुझे पुकारा। मेरे ना चाहते हुए भी मुझे उससे बात करनी पड़ी। वह रिक्शे से जा रही थी और उसने मुझसे कहा कि आप मेरे रिक्शा में आ जाओ।
उस वक्त मैं अपने भाई के साथ था। मेरे भाई ने मुझसे कुछ नहीं कहा और पीछे वाली सीट पर जाकर फौरन बैठ गया। मैं रास्ते भर कुछ बोल नहीं पाया, पर उसकी खूबसूरती और प्रेम भरे स्पर्श को पल पल महसूस करता रहा। देखते देखते घर आ गया। आज भी उन पलों को याद कर खुश हो जाता हूँ। प्यार के दुश्मन भी अलग नहीं कर सके हमें। आज एक्स और मेरे प्यार को पाँच साल पूरे होने वाले हैं। हम दोनों एक ही कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में पढ़ाई करते थे, पर हमारी क्लास का टाइम अलग अलग था। एक दिन एक्स हमारी क्लास में आए और हमारी मैडम से उन्होंने बात की। तब मैं उन्हें काफ़ी गौर से देख रही थी। वह काफ़ी अच्छे लग रहे थे और उनके चेहरे पर कुछ तेज सा था। उस दिन के बाद हमारे बीच थोड़ी बहुत बातचीत भी होने लगी। मगर मेरे क्लास के कुछ लड़कों को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वे मुझसे दोस्ती करना चाहते थे पर मैं नहीं चाहती थी। ठीक उसी तरह हमारा बात करना उनकी क्लास की लड़कियों को भी पसंद नहीं आता था। हम दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन चुके थे, पर कुछ लोग ऐसे भी थे जो हमेशा हमें एक दूसरे के खिलाफ भड़काने में लगे रहते। एक्स की क्लास की एक लड़की ने मुझसे कहा कि एक्स अच्छा लड़का नहीं है, वह लड़कियों को इस्तेमाल करता है। तुम नहीं संभली तो पछताओगी, तू उसके साथ मत रहा कर। ये सब सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा, फिर भी मैंने उनका विश्वास नहीं किया, क्योंकि एक्स को मैं अच्छी तरह से जान चुकी थी। ऐसे ही एक सर ने मुझसे कहा कि तुम अपने फ्यूचर पर ध्यान दो, न कि घूमने फिरने पर। तब तो मेरा दिमाग बिल्कुल खराब हो गया। फिर मैंने अपने एक फ्रेंड से बात की तो उसने यही कहा कि तू अपने दिल की बात सुन और किसी की नहीं। ऐसे ही एक सर ने मेरे बारे में एक्स से कहा कि वह अच्छी लड़की नहीं है जिसे तुम चाहते हो। सबके इतना कहने के बावजूद हमारा प्यार एक दूसरे के लिए कायम रहा। अब कुछ दिनों बाद हमारी शादी होने वाली है और हम काफ़ी खुश हैं। हमारे परिवार वालों को हमारी पसंद से कोई शिकायत भी नहीं है। सब यही कहते हैं कि हम एक दूसरे के लिए ही बने हैं। सच ही तो है, प्यार के लिए विश्वास बहुत जरूरी है, ना उम्र की सीमा हो। जब मेरी शादी हुई थी तब मेरे पति 35 साल के थे और मैं केवल 16 साल की थी। हमारी शादी अरेंज मैरिज थी। मेरे सामने एक और उदाहरण था। मेरी एक फ्रेंड थी जिसका एक अट्ठावन वर्षीय व्यक्ति से रिलेशनशिप था और मेरी फ्रेंड मात्र 25 साल की थी, पर फिर भी वे खुश थे। अगर कोई युवा हो पर उनके विचार आपस में नहीं मिलते तो वह रिश्ता आगे बढ़ना मुश्किल होता है। वहीं दूसरी तरफ वह व्यक्ति जो है तो 60 साल का, पर उसकी स्टाइल, उसका व्यवहार, रोमांस सब कुछ 25 साल के युवा जैसा हो तो लड़कियां शायद ऐसे ही व्यक्ति को जरूर पसंद करेगी। इतने ओल्ड एज में संसार का कोई झंझट भी सिर पर नहीं होता। वह लड़की अपने को सिक्योर फील करेगी और वह उसे उतना ही प्यार करेगी जितना अपने युवा पति से कर सकती है। पर समाज की बात करें तो वह इसकी इजाज़त नहीं देता। शायद सभी उम्रदराज लोग अपने उस हमउम्र से जलते हैं जिसने किसी युवती से शादी कर ली हो। जब दोनों आपस में खुश हैं और उन्हें एक दूसरे के एज गैप से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फिर लोगों को क्या परेशानी होती है? क्या उन्हें नहीं पता कि प्यार में उम्र का कोई बंधन नहीं?
होता। वह करता था सच्चा प्यार। एक लड़की थी, बचपन से ही अंधी थी। उसके बॉयफ्रेंड को छोड़कर शायद सभी उससे नफरत करते थे। वह हमेशा कहा करती कि अगर मैं देख सकती तो तुमसे जरूर शादी कर लेती। एक दिन अचानक किसी ने उसे अपनी आंखें दान कर दी। उसने अपने बॉयफ्रेंड को देखना चाहा। वह उसे देखकर काफी हैरान हुई कि उसने जिसे चाहा वह भी अंधा ही है। लड़के ने पूछा कि अब तो तुम्हें आंखें मिल गई है, अब मुझसे शादी करोगी न? लड़की ने अपने पुराने रिश्ते को भुलाकर इस शादी से साफ साफ इनकार कर दिया। लड़का ये कहकर वहां से हमेशा के लिए चला गया कि मेरी आंखों का ख्याल रखना। वह मुझसे करती है सच्चा प्यार। मैं एक शादीशुदा हूं और मेरे दो बच्चे भी हैं। मेरी लव स्टोरी थोड़ी अजीबोगरीब है, जिसे मैं भी नहीं समझ पा रहा हूं। मेरी लव स्टोरी आज से पाँच साल पहले शुरू हुई थी और तब भी मैं शादीशुदा था। तब मेरी एक बच्ची भी थी। मेरा एक कैटलॉग बनने वाला था और तभी मेरी मुलाकात उससे हुई। उसे यह पता नहीं था कि मैं शादीशुदा हूं और वह मुझसे प्यार कर बैठी। मैं भी उससे प्यार करने लगा और हम दुनिया से बेखबर एक दूसरे से प्यार करने लगे। एक दिन उसने मुझसे कहा कि मैं तुझसे शादी करना चाहती हूं और तब मुझे एकदम झटका सा लगा। उन्हीं दिनों मुझे दूसरा बच्चा भी हो गया। मैंने सोचा कि उसे बताने का यह अच्छा मौका है और फिर मैंने उसे बता भी दिया। मेरे समझाने पर वह अच्छी तरह से समझ भी गई और सच बताऊं तो उससे अच्छी लड़की आज तक मैंने नहीं देखी। अगर मेरी शादी नहीं हुई होती तो मैं दुनिया से लड़ झगड़ कर भी उससे शादी कर लेता। हम दोनों में इतना प्यार है, पर हमने कभी अपनी मर्यादा पार नहीं की। वह आज भी मुझे चाहती है, पर मैं उसे टाइम नहीं दे सकता। आज प्यार के इस उत्सव पर मेरी ओर से उसे ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। भूल नहीं सकता वो दिन। मैं 5 अप्रैल 1978 का दिन कभी भूल नहीं सकता। इसी दिन पहली बार मेरी महबूबा की मुझसे मुलाकात हुई थी। मैं उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के एक कस्बे में रहता था। मेरे गांव से दो किलोमीटर दूर मेरे रिश्तेदार के यहाँ शादी थी, जहां मैं भी गया था। शादी हो जाने के बाद तकरीबन सभी घर जा चुके थे। मेरी महबूबा की बस मेरे ही गांव से जाती थी। दूसरी बस आने में तीन घंटे का समय था, इसलिए सभी लोग मेरे घर आ गए। मेरी नज़र मेरी महबूबा से मिली और हम एक दूजे के लिए पागल हो गए। लेकिन वो सत्तर का दशक था और हम चाहते हुए भी अपने प्यार का इजहार नहीं कर सकते थे। बस हम आहें भरकर ही रह गए। करीब पाँच दिन के बाद कुछ लोग शादी का रिश्ता लेकर मेरे घर आए। मेरी मां ने वह रिश्ता मंजूर भी कर लिया। पंडित को बुलाकर सगाई की सभी रस्में पूरी की गई। 20 मई 1978 को मेरी शादी हो गई। आज 30 साल बाद भी जब मुझे उस महबूबा की याद आती है तो आंखें बंद करके उसी का नाम लेता हूँ। उसका घर का नाम कालो था। जब उसे पुकारता हूँ तो वो ऐसे मुस्कुराते हुए नजर आती है जैसे 5 अप्रैल 1978 को मुस्कुराई थी। उस दिन शायद वो मेरी कुछ नहीं थी, पर आज वो मेरी सब कुछ है। उस दिन तो वह कुंवारी थी, पर आज मेरी पत्नी है। प्यार के वे ग्यारह दिन। बात जनवरी 2005 की है। राज और मेरी मुलाकात बस में हुई थी। सिर्फ 11 दिनों तक रोज साथ सफर किया, लेकिन प्यार के लिए वे 11 दिन ही काफी थे। उसने जॉब छोड़ दिया और हमारा मिलना केवल पाँच मिनट ही हो पाता था। लेकिन मोबाइल काम आया और हम एक दूसरे के टच में रहे।
बाद में मैंने अपनी मम्मी को भी बता दिया और हमारे रिश्ते के लिए वह राजी भी हो गई। लेकिन शायद हमारे नसीब में ही कुछ और था। मुझे ब्रेन ट्यूमर का अटैक पड़ा और उसने कभी मुड़कर नहीं देखा। 14 फरवरी 2004 को मैं उससे आखिरी बार मिला था और वह भी सिर्फ पाँच मिनट के लिए। मैंने उसे मम्मी की दी हुई चूड़ियाँ दी, पर उसके बाद ही उसने मुझे छोड़ दिया। वह फिलहाल आगरा में रहकर पढ़ाई कर रही है और मैं यहाँ दिल्ली में हूँ। राज के लिए मैंने अपना घर तक छोड़ दिया, पर सच ही कहा है किसी ने कि सच्चा प्यार नसीब वालों को मिलता है। मैं दुआ करता हूँ कि खुदा मुझे उससे सिर्फ एक बार मिला दे। इटली में बसा था मेरा प्यार। मेरी कहानी थोड़ी लंबी है, पर आपको जरा छोटी करके बताना चाहता हूँ। मेरी उम्र 25 साल है और मैं पंजाब के एक सिख परिवार से हूँ। मेरी परवरिश दिल्ली में हुई क्योंकि मेरे पिता दिल्ली पुलिस में हैं। मेरी पढ़ाई खत्म भी नहीं हुई थी कि मैं इटली आ गया। मैं इटली के एक लेदर फैक्ट्री में जॉब करने लगा, जहां मैं किसी को नहीं जानता था। मुझे इटालियन भाषा बिल्कुल समझ में नहीं आती थी। जहां मैं काम करता था वहां बारह लड़कियां थीं और मैं एक अकेला लड़का था। समझिए कि सभी का दुलारा और प्यार से सभी मुझे एक्स बुलाते थे। उन बारह लड़कियों में से पांच लड़कियों का दिल मुझ पर आ गया, पर मैं किसी और को चाहता था। वह भी मेरे साथ ही काम करती थी। बाद में स्थिति कुछ ऐसी हो गई कि हम एक दूसरे के बगैर एक पल भी नहीं रह पाते थे। उसके माता पिता को मैं पसंद नहीं था क्योंकि वे अपनी बेटी की शादी किसी परदेसी से नहीं करना चाहते थे। लेकिन हमारा प्यार सच्चा था और हमने इस प्रॉब्लम को एक होकर सुलझाया। उसके माता पिता मुझसे मिले और उन्हें मुझ पर विश्वास हो गया। जहां तक मेरे माता पिता की बात है तो मेरी खुशी में ही उनकी खुशी है। मैंने परिवार वालों की मर्जी से शादी कर ली और अब मैं इटली में ही रह रहा हूँ। खुशी इस बात की है कि अब हम जल्द ही दो से तीन होने वाले हैं। मुझे अफसोस उन लड़कियों का है जिनका दिल मेरी वजह से टूट गया। खैर, वे खुश रहें, यही मेरी दुआ है। अगर आपका प्यार सच्चा है तो आपकी जीत पक्की है और भगवान भी आपके साथ रहेगा। मिल गया मुझे बचपन का प्यार। एक्स मेरा बचपन का दोस्त था। हम दोनों मुंबई में रहते थे और एक साथ पढ़ते थे। हम अपने हर सुख दुख को एक दूसरे के साथ बांटते थे, लेकिन किस्मत ने हमें एक दूसरे से अलग कर दिया। जब हम क्लास चार में थे तब मेरे पिता का ट्रांसफर दिल्ली हो गया और मैं अपने माता पिता के साथ दिल्ली में रहने लगी। एक्स वहीं मुंबई में रहा। दूर रहने के बावजूद हमारी दोस्ती का रंग कम नहीं हुआ, बल्कि समय के साथ साथ और भी गहरा होता गया। हालांकि हमारी इस बीच कभी मुलाकात नहीं हुई। करीब आठ साल बाद किस्मत ने फिर करवट बदली और एक्स अपनी कॉलेज की पढ़ाई करने दिल्ली आ गया। फिर मैं और एक्स दोनों साथ साथ अपनी पढ़ाई करने लगे। हमारी दोस्ती जल्द ही मोहब्बत में बदल गई और अब हम दोनों साथ साथ हैं। एक संयोग नहीं था उसका प्यार। मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूँ। वह उसी कॉलेज की स्टूडेंट थी जहां मेरे पापा पढ़ाते थे। यूं तो मैंने उसे कई बार देखा था, लेकिन एक बार वह मेरे सपनों में आकर कुछ ऐसी यादें दे गई कि आज भी मैं उसी सपने में जीना चाहता हूँ। लेकिन मैंने इस बात पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, क्योंकि मुझे ये इश्क विश्क की बातें बड़ी ही अजीब लगती हैं। मैंने ये कभी नहीं सोचा कि आने वाले दिनों में मैं उसे इतना चाहूंगा कि मेरा दिल और दिमाग हर पल बस उसी की यादों में कैद रहेगा।
कुछ दिनों बाद उसी कॉलेज का एक ग्रुप विजिट के लिए गया। मेरे कुछ दोस्त भी उसी क्लास में पढ़ते थे, जो मुझे भी साथ लेकर गए। पहले तो मैंने बहुत मना किया, लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि वह भी वहाँ आ रही है तो मैं तुरंत तैयार हो गया। उन आने वाले दिनों ने मेरी सारी जिंदगी बदल कर रख दी। हम दोनों पूरे टूर में साथ साथ रहे और बहुत मौज मस्ती भी की, जिसे वह आज भी नहीं भुला पाई है। उसके बाद मैंने उससे कई बार फोन पर बात करने की कोशिश की। कुछ ही दिनों बाद वैलेंटाइंस डे आया। मैं इस मौके को गंवाना नहीं चाहता था, क्योंकि मैंने अपने कई दोस्तों को तड़पते देखा है। वे अक्सर यही कहा करते थे कि काश मैं भी कभी कह पाता, लेकिन मैं कभी काश नहीं कहना चाहता था, इसलिए मैंने उससे अपने प्यार का इजहार कर दिया। लेकिन तब तक शायद बहुत देर हो चुकी थी। मुझे पता चला कि वह किसी और को चाहती थी और वह लड़का भी उससे बहुत प्यार करता था। मैंने उसके लिए कॉलेज में एक गाना भी गाया था, जिसे मैं आज तक नहीं भूल पाया हूँ। वह मुझसे एक साल बड़ी थी, लेकिन मैंने ऐसी किसी भी बात पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि मैं उसके प्यार में इस कदर डूब गया था कि मुझे सिर्फ और सिर्फ खुशी की ही तलाश थी। 2006 को मैं कभी नहीं भूल सकता, क्योंकि यह साल मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत साल बन गया। कई बार सोचता हूं कि उसका मेरे सपनों में आना और मुझे इस तरह से देखना, डॉट डॉट, उसका मुझे कुछ ना कहकर बहुत कुछ कह जाना, ये सब कुछ संयोग नहीं हो सकता। वैलेंटाइन की कहानी। यूरोप और अमेरिका का समाज जो है वो रखेलो कैप्ट में विश्वास करता है, पत्नियों में नहीं। यूरोप और अमेरिका में आपको शायद ही ऐसा कोई पुरुष या महिला मिले जिसकी एक शादी हुई हो, जिनका एक पुरुष से या एक स्त्री से संबंध रहा हो, और ये एक दो नहीं हजारों साल की परंपरा है उनके यहाँ। आपने एक शब्द सुना होगा, लाइव इन रिलेशनशिप। ये शब्द आजकल हमारे देश में भी नव अभिजात्य वर्ग में चल रहा है। इसका मतलब होता है कि बिना शादी के पति पत्नी की तरह से रहना। तो उनके यहाँ, मतलब यूरोप और अमेरिका में ये परंपरा आज भी चलती है। खुद प्लेटो, एक यूरोपीय दार्शनिक का एक स्त्री से संबंध नहीं रहा। प्लेटो ने लिखा है कि मेरा बीस माइनस बाईस स्त्रियों से संबंध रहा है। अरस्तु भी यही कहता है, देकार्ते भी यही कहता है, और रूसो ने तो अपनी आत्मकथा में लिखा है कि एक स्त्री के साथ रहना ये तो कभी संभव ही नहीं हो सकता, इट्स हाईली इम्पॉसिबल। तो वहां एक पत्नीव्रत जैसा कुछ होता नहीं। और इन सभी महान दार्शनिकों का तो कहना है कि स्त्री में तो आत्मा ही नहीं होती, स्त्री तो मेज और कुर्सी के समान है। जब पुराने से मन भर गया तो पुराना हटा के नया ले आए। तो बीच बीच में यूरोप में कुछ कुछ ऐसे लोग निकले जिन्होंने इन बातों का विरोध किया और इन रहन सहन की व्यवस्थाओं पर कड़ी टिप्पणी की। उन कुछ लोगों में से एक ऐसे ही यूरोपियन व्यक्ति थे जो आज से लगभग 1500 साल पहले पैदा हुए। उनका नाम था वैलेंटाइन। और ये कहानी है चार सात आठ एडी आफ्टर डेथ की, यानी ईशा की मृत्यु के बाद उस वैलेंटाइन नाम के महापुरुष का कहना था कि हम लोग, यूरोप के लोग जो शारीरिक संबंध रखते हैं कुत्तों की तरह से, जानवरों की तरह से, ये अच्छा नहीं है, इससे सेक्स जनित रोग वेनरल डिजीज होते हैं, इनको सुधारो, एक पति एक पत्नी के साथ रहो, विवाह करके रहो, शारीरिक संबंधों को उसके बाद ही शुरू करो। ऐसी ऐसी बातें वो करते थे और वो वैलेंटाइन महाशय उन सभी लोगों को ये सब सिखाते थे।
बताते थे, जो उनके पास आते थे, रोज उनका भाषण यही चलता था रोम में घूम घूम कर। संयोग से वो चर्च के पादरी हो गए तो चर्च में आने वाले हर व्यक्ति को यही बताते थे। तो लोग उनसे पूछते थे कि ये वायरस आप में कहाँ से घुस गया, ये तो हमारे यूरोप में कहीं नहीं है। तो वो कहते थे कि आजकल मैं भारतीय सभ्यता और दर्शन का अध्ययन कर रहा हूँ और मुझे लगता है कि वो परफेक्ट है और इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसे मानो। तो कुछ लोग उनकी बात को मानते थे। तो जो लोग उनकी बात को मानते थे उनकी शादियां वो चर्च में कराते थे और एक दो नहीं उन्होंने सैकड़ों शादियां करवाई थी। जिस समय वैलेंटाइन हुए उस समय रोम का राजा था क्लोरियस, आप उसे चक्रवर्ती सम्राट की श्रेणी में रख सकते हैं। क्लोरियस ने कहा कि ये जो आदमी है वैलेंटाइन, ये हमारे यूरोप की परंपरा को बिगाड़ रहा है। हम बिना शादी के रहने वाले लोग हैं, मौज मजे में डूबे रहने वाले लोग हैं और ये शादियां करवाता फिर रहा है। ये तो अपसंस्कृति फैला रहा है, हमारी संस्कृति को नष्ट कर रहा है। तो क्लोरियस ने आदेश दिया कि जाओ वैलेंटाइन को पकड़ के लाओ। तो उसके सैनिक वैलेंटाइन को पकड़ के ले आए। क्लोरियस ने वैलेंटाइन से कहा कि ये तुम क्या गलत काम कर रहे हो, तुम अधर्म फैला रहे हो, अपसंस्कृति ला रहे हो। तो वैलेंटाइन ने कहा कि मुझे लगता है कि ये ठीक है। क्लोरियस ने उसकी एक बात न सुनी और उसने वैलेंटाइन को फांसी की सजा दे दी। आरोप क्या था कि वो बच्चों की शादियां कराते थे, मतलब शादी करना जुर्म था। क्लोरियस ने उन सभी बच्चों को बुलाया जिनकी शादी वैलेंटाइन ने करवाई थी और उन सभी के सामने वैलेंटाइन को 14 फरवरी चार सौ अट्ठानवे ईस्वी को फांसी दे दिया गया। पता नहीं आप में से कितने लोगों को मालूम है कि पूरे यूरोप में 1950 ईस्वी तक खुले मैदान में सार्वजनिक तौर पर फांसी देने की परंपरा थी। तो जिन बच्चों ने वैलेंटाइन के कहने पर शादी की थी वो बहुत दुखी हुए और उन सब ने उस वैलेंटाइन की दुखद याद में 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे मनाना शुरू किया। तो उस दिन से यूरोप में वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। मतलब ये हुआ कि वैलेंटाइन जो कि यूरोप में शादियां करवाते फिरते थे, चूंकि राजा ने उनको फांसी की सजा दे दी तो उनकी याद में वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। ये था वैलेंटाइन डे का इतिहास और इसके पीछे का आधार। अब यही वैलेंटाइन डे भारत आ गया है, जहां शादी होना एकदम सामान्य बात है। यहाँ तो कोई बिना शादी के घूमता हो तो अद्भुत या अचरज लगे, लेकिन यूरोप में शादी होना ही सबसे असामान्य बात है। अब ये वैलेंटाइन डे हमारे स्कूलों में, कॉलेजों में आ गया है और बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है और हमारे यहाँ के लड़के लड़कियां बिना सोचे समझे एक दूसरे को वैलेंटाइन डे का कार्ड दे रहे हैं। और जो कार्ड होता है उसमें लिखा होता है would you be my Valentine, जिसका मतलब होता है क्या आप मुझसे शादी करेंगे। मतलब तो किसी को मालूम होता नहीं है। वो समझते हैं कि जिससे हम प्यार करते हैं उन्हें ये कार्ड देना चाहिए, तो वो इसी कार्ड को अपने मम्मी पापा को भी दे देते हैं, दादा दादी को भी दे देते हैं और एक दो नहीं दस बीस लोगों को यही कार्ड वो दे देते हैं। और इस धंधे में बड़ी बड़ी कंपनियां लग गई हैं जिनको ग्रीटिंग कार्ड बेचना है, जिनको गिफ्ट बेचना है, जिनको मिठाइयां बेचनी है और टेलीविजन चैनल वालों ने इसका धुआंधार प्रचार कर दिया। ये सब लिखने के पीछे का उद्देश्य यही है कि नकल आप करें तो उसमें अकल भी लगा लिया करें। उनके यहाँ साधारणतया शादियां नहीं होती है और जो शादी करते हैं वो वैलेंटाइन डे मनाते हैं, वो सुहावने दिन। दोस्तों, यह एक प्यार भरी मेरे जीवन की एक सच्ची दास्तां है जिसने मुझे एक ऐसा शख्स दिया जिसके लिए मैं कुछ भी करने को तैयार था।
जो मेरे दिल की गहराइयों तक गई, जिसके लिए मैं किसी और की तरफ भी नहीं देखता था। हम दोनों की ट्यूनिंग इतनी अच्छी थी कि अगर एक को कोई प्रॉब्लम होती थी तो दूसरे को पता चल जाता था। ये हम दोनों की एक टेलीपैथी थी। हम दोनों ने एक दूसरे को बहुत प्यार किया, लेकिन किस्मत ने शायद मेरा ही साथ नहीं दिया। बात उस समय की है जब मैंने अपने एक दोस्त के साथ पार्टनरशिप में एक बिजनेस शुरू किया। ये बात 2004 की है। शाम के समय मेरे पास काफ़ी समय होता था तो मैं नेट पर सर्चिंग या चैटिंग करता रहता था। उसी दौरान एक बार मेरा एक ऐसी लड़की से कनेक्शन हुआ जो विधवा थी, मुझसे पाँच साल छोटी थी और एक दो साल के बच्चे की माँ भी थी। अब हम दोनों ने फ़ोन पर बात करनी शुरू की। एक दिन उसने मुझसे पूछा कि अगर मुझे उसके बारे में मालूम है, मैंने कहा हाँ कि वो एक विधवा है और एक बच्चे की माँ है। पूछने पर कि क्या मुझे कोई ऐतराज़ तो नहीं, मैंने कहा इन सब बातों से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यह सब तुमने जानबूझकर नहीं किया, ये तो अपने आप हुआ है। फिर इस बात की सजा की तुम विधवा हो, तुम्हें क्यों मिले। ये बात उसे इतनी अच्छी लगी कि उसके दिल में मेरे लिए और इज्जत बढ़ गई। और अब हम दोनों फोन पर घंटों लंबी बातें करने लगे। काफी समय बीत गया। एक दिन उसने मुझसे कहा कि वो मुझसे प्यार करने लगी है, जबकि मैं उसे अपनी फोटोग्राफ दिखा चुका था, लेकिन उसने अभी तक अपनी फोटो नहीं दिखाई थी। उसके इतना कहने से मैंने कहा कि मुझे उससे बात करना अच्छा लगता है और मेरे दिल में उसके लिए बहुत जगह है, लेकिन मैं प्यार नहीं करता। उसके जिद करने पर कि मुझे भी उससे प्यार है, मैंने बोल दिया हाँ I love you to, लेकिन ये वर्ड्स दिल से नहीं निकले थे। मैंने उससे कह, जिस दिन मुझे उससे प्यार होगा मैं अपने आप और उस आवाज़ में उस फील के साथ कह दूंगा, और वो मेरे दिल से निकली हुई आवाज़ होगी। हम दोनों के बात का सिलसिला चलता रहा। एक दिन रात को जब हम दोनों बात कर रहे थे, उसका बेटा आया और उसे तंग करने लगा। उसने मुझे से कहा कि ये बहुत तंग कर रहा है, वो चाहती है कि वो सो जाए क्योंकि उसे कल सुबह स्कूल जाना है। मैंने उससे कहा कि उसे फ़ोन दे। उसके फ़ोन देते ही मैंने बच्चे की आवाज़ में उससे बात करनी शुरू की और फिर धीरे धीरे बच्चे को कुछ कहा और दो मिनट के अंदर वो बच्चा सो गया। उसने मुझसे पूछा कि मैंने ऐसा क्या जादू किया। मैंने कहा कि मुझे बच्चों से बहुत प्यार है, बस वो हम दोनों बच्चे और मेरे के बीच की बात है। और अब हमारी बात फ़ोन पर फिर से शुरू हो गई। एक रात फिर उस बच्चे ने खूब शोर मचाना शुरू किया तो मेरे कहने पर उसने बच्चे को फ़ोन दे दिया। मेरे हेलो कहते ही उस बच्चे ने जो कहा, पापा आप कब आयोगे, उसने मुझे हिला दिया और मैं दस दिन तक सो नहीं सका। वो शब्द मेरे कानों में गूंजते रहे और वहीं से मुझे उस लड़की से प्यार हो गया। अब हम दोनों फोन पर रोज बात करते, मुझे कुछ होता उससे पहले उसे पता लग जाता था और उसे कुछ होता तो मुझे पता लग जाता था। हम दोनों अब प्यार में थे। मैं उसके लिए कुछ भी करने को तैयार था। फिर एक दिन मैं उसके शहर गया, उससे मिला। वो सच में बहुत ही खूबसूरत थी। वो मेरे होटल रूम में अपने बच्चे के साथ आई। मैंने उसके बच्चे को गोद में लिया, उसके साथ मस्ती की, उसे एक बड़ा सा टेडी दिया और वो उसके साथ मस्त हो गया।
वो मेरे करीब बैठी थी, हम दोनों एक दूसरे का हाथ थामे बच्चे को देख रहे थे। उसने मुझे गले लगाया, मुझे बहुत अच्छा लगा। हम दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े काफी समय तक होटल रूम में बात करते रहे। प्यार क्या होता है, शायद उस दिन मुझे पता लगा कि जब आप किसी को सच्चे दिल से प्यार करो, उसके करीब और छू लेने से एकदम उत्तेजित न हो, वही एक सच्चा प्यार था। आज हम दोनों अलग हैं क्योंकि वो मेरी जिंदगी में नहीं आ सकी, उसकी कुछ मजबूरियां थी, मैं समझ सकता हूँ। लेकिन मैं आज भी उसके बेटे के कहे शब्द नहीं भूल सकता। हमारा ये प्यार एक सच्चा प्यार था जिसमें काम कोई वासना नहीं थी। हम दोनों फोन पर घंटों बात करते थे, ये सिलसिला करीब डेढ़ साल तक चला। लेकिन आज भी मैं उसे बहुत याद करता हूँ। प्यार दिल तोड़ता है लेकिन हमेशा नहीं। हमेशा की तरह आज भी आ और ये फेसबुक पर चैट कर रहे हैं, आ और ये एक दूसरे से प्यार करते हैं। आज आ ये से कुछ कहना चाहता है पर शायद कह नहीं पा रहा है। ये हाय आ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। ये किस बारे में? आ कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है यार। ये तो बोलो फिर। आ यार मेरी कुछ समझ नहीं आ रहा है कि कैसे कहूँ, पर मुझे लगता है कि अब मैं अपनी रिलेशनशिप में ब्रेकअप चाहता हूँ। मैं अपनी फैमिली के साथ कहीं और शिफ्ट हो रहा हूँ और मुझे नहीं लगता कि हम अब अपना समय साथ बिता सकते हैं। सिर्फ स्कूल में साथ रहने से क्या होगा? मैं कोई लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन नहीं रखना चाहता। ये I am sorry. ये ने आगे कुछ भी कहे बिना लॉग आउट कर दिया। आ को ये से ये सब कहकर बहुत बुरा लग रहा था। वो भी ये से उतना ही प्यार करता था जितना ये उससे। उस पूरी रात वो ठीक से सो भी नहीं पाया और ना ही ये उस रात ठीक से सो पाए। शायद इसलिए ही ये अगले दिन स्कूल भी नहीं आई। अगले दिन भी ये स्कूल नहीं गई। वो देर तक सोती रही। जब वो फाइनली उठी तो उसने ब्रेकफास्ट नहीं खाया और ना ही स्कूल गई। उसने अपने किसी भी फ्रेंड के ना तो फोन का जवाब दिया ना ही एसएमएस का। बहुत देर तक वो अपने बेड पे बैठी हुई सामने की दीवार को देखती रही। उसके दिमाग में वो सारे लम्हे घूम रहे थे जो उसने आ के साथ बिताए थे। आखिर उसकी रुलाई छूट पड़ी और वो बहुत देर तक रोती रही। नेक्स्ट डे वो स्कूल गई और सीधा सबसे आगे वाली सीट पर बैठ गई, जबकि रोज वो आ के साथ पीछे वाली सीट पर बैठा करती थी। आ रोज की तरह अपनी पीछे वाली सीट पर ही बैठा था। दिन में कई बार दोनों की निगाहें मिली, पर दोनों नजर चुरा रहे थे। दोनों में कोई बात भी नहीं हुई। नेक्स्ट डे भी ऐसा ही हुआ। उसे अगले दिन भी और फिर कई दिनों तक यही सिलसिला चलता रहा। आ अभी भी ये से प्यार करता था। उसके लिए भी एक एक दिन बिना ये से बात किए गुजरना मुश्किल हो रहा था। आखिर एक दिन उसने शाम को ये का नंबर डायल किया। जैसे ही ये ने फोन उठाया, आ ने कहा, ये I am sorry, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मैं अपने पेरेंट्स से कह के वापस तुम्हारे घर के पास कोई कमरा ले लूंगा या फिर हॉस्टल में रह लूंगा। I am sorry, ये प्लीज मुझे माफ कर दो। I love you. ये सुनते ही ये खुशी के मारे रो पड़ी। रोते रोते उसने कहा, मैं भी बहुत प्यार करती हूँ तुमसे। आ I Love you too and I can not live without you. बस उसके अगले ही दिन आ ने अपने पेरेंट्स को कन्विंस कर लिया और अपना सामान लेकर हॉस्टल में रहने के लिए चल दिया। वो इतना खुश था कि जैसे आसमान पे उड़ रहा हो। ये से मिलने के ख्याल में उसकी कार की स्पीड बढ़ती जा रही थी। अचानक सामने से एक और कार आई और आ ने जैसे ही कार को टर्न करना चाहा, स्पीड की वजह से कार आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और एक दो तीन पलटियां खाकर सड़क से नीचे खाई में जा गिरी। आ ने सोचा, बस I am going to die. और उसकी नज़र के सामने ये का चेहरा तैर गया। जब आ की आंख खुली तो उसने देखा कि वो एक अस्पताल में है। ये उसके सिरहाने बैठी हुई थी। आ को होश में आया देखकर ये के मुंह से निकला, आ I love you, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। आ ने धीरे से ये का हाथ पकड़ा और कहा कि मैं कहीं नहीं जा सकता तुम्हारे बिना। ये कहकर फिर वो बेहोश हो गया। लेकिन जो बात आ को नहीं पता थी कि एक्सीडेंट में उसकी एक लेग डॉक्टर्स को काटनी पड़ी थी उसकी जान बचाने के लिए, क्योंकि उसमें इन्फेक्शन हो गया था। अगले दिन जब आ की आंख खुली तो उसने कुछ देर तक ये से बातें की। आ ये से बात करके बहुत खुश था। तभी उसकी नज़र अपने पैरों की तरफ गई और उसकी चीख निकल गई। उसने देखा कि उसका एक पैर घुटने से नीचे कटा हुआ है। दर्द और दुख की वजह से वो फिर बेहोश हो गया। ये ने इस बीच उससे मिलने आना छोड़ दिया। आ को बहुत दुख हुआ। उसे लगा कि शायद अब ये उससे प्यार नहीं करती क्योंकि वो एक अपाहिज बन चुका था और ये अपनी बाकी जिंदगी एक अपाहिज के साथ नहीं गुजारना चाहती होगी। उसे दुख तो बहुत हुआ, लेकिन धीरे धीरे आ अपने इस दुख और अपनी हालत को समझ गया और उसने अपने हालात से समझौता कर लिया। करीब दो महीने बाद आ अपने पेरेंट्स के साथ हॉस्पिटल से बाहर आया। उसके हाथों में बैसाखियां थी और वो बड़े धीरे धीरे कदमों से चलकर बाहर आया। बाहर आकर उसने जो देखा उससे उसकी आंखों से आंसुओं की बारिश बह निकली। सामने ये हाथ में फूलों का गुलदस्ता और एक कागज लिए खड़ी थी जिस पे लिखा था, आ अगर तुम मुझे अपनी जिंदगी में तुम्हारा सहारा बनने का मौका दो तो ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी होगी। आ के पेरेंट्स की आंखों में भी पानी भर आया। किस्सा पहले पहले प्यार का। घर के हालात ही कुछ ऐसे थे कि आधा घर किराए पर देना पड़ा और किस्मत देखो कि घर को किराए पर लेने आए दो लड़कियां। दोनों बहनें थी। बड़ी बहन बेहद ही खूबसूरत थी और कॉलेज में पढ़ती थी। छोटी अभी स्कूल में ही थी। स्टूडेंट्स होने की वजह से हमने उन्हें जल्दी से घर किराए पर दे दिया। मैं भी उन दिनों कॉलेज में ही पढ़ता था। उस उम्र के किसी भी लड़के की तरह मेरी भी इच्छा थी कि मैं दुनिया जीत लूं। अपने नए पड़ोसी को देख के बहुत ही उत्साहित था, पर बात करने की कभी हिम्मत नहीं हुई। लगता था कि कोई और लड़का था उसकी जिंदगी में। अपने मन को बार बार यह कह के समझाता था कि यार वो तुझसे बड़ी है और वो कहाँ और तू कहाँ। उसकी खूबसूरती कुछ ऐसी कि बस देखते रहो। धीरे धीरे मैं उसके कॉलेज आने जाने का टाइम मन ही मन नोट करने लगा। कोशिश करता कि मेन डोर मैं ही खोल लूं। ये सिलसिला बहुत दिनों तक चलता रहा। अब तक उसने भी नोटिस करना शुरू कर था कि मैं उसे हर रोज देखता हूं, पर कभी ज्यादा बात नहीं कर पाया।
उसका भी इंटरेस्ट मुझमें बढ़ने लगा। कुछ समय के बाद हमारी बात ज़्यादा होने लगी और मैं उसके और करीब आ गया। घंटों उससे बात होती रहती और अब मुझे उससे उसके बॉयफ्रेंड के बारे में भी सुनना बुरा नहीं लगता था। छोटा था, पर मुझे कोई शक नहीं था कि मुझे उस लड़की से बेहद प्यार हो गया है। इतना ज़्यादा कि आज पंद्रह साल के बाद भी उसके बारे में सोचता हूँ तो एक सुंदर से एहसास में घिर जाता हूँ। दिन बीतते गए और फिर वो लम्हे आए जब हम देर रात तक बात करते थे। अगस्त की एक रात हम छत पर साथ बैठे थे। उस दिन बहुत हल्की बारिश हो रही थी और किसी कारण से वो बहुत उदास थी। लग रहा था कि उसका बॉयफ्रेंड से किसी बात पे झगड़ा हुआ था। मैं उसके साथ था, उसका हम साथी बनके, उसके दुख से दुखी। न जाने कब ये हुआ कि बस वो बात करते करते रो पड़ी। उसको इस हाल में देखना मेरे लिए बहुत कठिन था। वो मेरे कंधे पर सर रख के रोने लगी। मैंने भी उसे प्यार से अपनी बाहों में ले लिया। न जाने वो कब तक रोई और कब चुप हुई। डॉट डॉट डॉट। पर मैंने उसे अपनी आगोश से बाहर नहीं होने दिया। अब उसका चेहरा मेरे हाथों में था और हमने एक दूसरे को किस करना शुरू कर दिया। पता नहीं कितनी देर तक मैं उसे चूमता रहा और कितनी बार कहता रहा I really love you. ये सिलसिला कई दिनों तक चलता रहा। अब मैं एक बहुत ही खूबसूरत लड़की का अनऑफिशियल बॉयफ्रेंड था। ज़िंदगी कितनी हसीन लग रही थी। चाहता था कि सारी दुनिया को बताऊँ कि I am in love. पर हर बार ठहर जाता था। हम लोग और भी करीब आ रहे थे। मेरी दुनिया में अब सिर्फ़ वो ही थी। मेरी ज़िंदगी अब उसके बिना बेमानी थी। उसको पाना और उसके साथ सारी ज़िंदगी बिताना ही मेरा सपना बन गया था। एक दिन मेरे घर वाले शादी अटेंड करने शहर से बाहर गए। हम दोनों जानते थे कि उस रात हम ज़रूर मिलेंगे। फिर रात हुई। देर रात को वो चुपके चुपके मेरे कमरे में आई। हमेशा की तरह मैंने उसे स्मूच किया और उसे बताया कि आज मैंने उसको कितना मिस किया। उस वक्त हम दोनों बिल्कुल अकेले थे। हम दोनों ही चाहते थे कि हम एक दूसरे में समा जाए। अब और इंतजार करना मुश्किल था। एक आग जो कई दिनों से जल रही थी उसको शांत करने का समय आ गया था। हम दोनों एक दूसरे की बाहों में लिपट चुके थे। हमें अलग करना अब संभव नहीं था। वो मेरे जीवन की पहली रात थी जब मैं अपने प्यार के साथ था। हम पूरी रात नहीं सोए, बस एक दूसरे को प्यार करते रहे। ऐसा लग रहा था कि रात खत्म हो जाएगी पर प्यार नहीं, वो एहसास, उसके कोमल होंठ और उसका सुंदर बदन मैं कभी नहीं भूल सकता। उसके बाद मेरे जीवन में ऐसी कई रातें आई। छह महीने हम लोगों ने साथ बिताए और फिर एक दिन ऐसा भी आया कि उसे हमारा घर छोड़कर जाना पड़ा। उस समय मुझे एहसास हुआ कि मैं क्या खो रहा हूँ। मैंने बहुत कोशिश की पर मैं उसे रोक नहीं पाया। उसके बाद हम कभी नहीं मिले। आज पंद्रह साल के बाद भी उसके साथ बिताया। हर पल मुझे ऐसे याद है जैसे कल की ही बात हो। वो दिन कभी लौट के नहीं आएँगे। शायद मैंने ही एक कोई गलती की थी। लड़की का साहस। एक आदमी के तीन बेटे और एक बेटी थी और विदेश में रहते थे। एक बार उनकी माँ बहुत सीरियस बीमार हो गई। उनके पिताजी अपने पहले बेटे को फोन किया, बेटा तुम्हारी माँ बहुत बीमार है, जल्दी से आओ। बेटा बोला, पापा मैं तीन साल की ट्रेनिंग पर हूँ, कृपया आप उन दोनों भाइयों को फोन करके बुला लो। फिर पिता ने अपने दूसरे बेटे को फोन किया तो वो बोला, मेरी पत्नी प्रेग्नेंट है, मैं नहीं आ सकता।
आप उन दोनों भाइयों को फ़ोन करके बुला लो। फिर बाप ने तीसरे बेटे को फ़ोन किया तो वो बोला, मेरे तो इंडिया आने के सिर्फ़ तीन महीने बाकी हैं, फिर ही आ पाऊँगा, कृपया आप उन दोनों भाइयों को फ़ोन कर लो। बाप रो पड़ा, जिस माँ बाप ने बैंक से लोन लेकर उन्हें विदेश भेजा, आज वो ही इनकार कर रहे हैं। वे इतने बिज़ी हैं कि माँ तक को देखने नहीं आ सकते, वो खुद को संभाल नहीं सका। उसने फिर अपनी बेटी को फ़ोन किया और माँ के बारे में बताया। बेटी रो पड़ी, कहा, पापा आप संभालिए अपने आप को, माँ को मैं और मेरा पति अभी पहली फ़्लाइट से वहाँ पहुँच रहे हैं, आप टेंशन न लें। पिता, अरे बेटा, पर तेरे पति का बिज़नेस का क्या होगा? प्रश्नवाचक चिन्ह प्रश्नवाचक चिन्ह। बेटी, क्या पापा इस वक्त भी आप ऐसी बात कर रहे हो, माँ से ज़्यादा क्या काम ज़रूरी है क्या? बस आप खुद को संभालो, आप माँ को संभालो, मैं भी प्रार्थना करती हूँ भगवान से वो माँ को जल्दी ठीक कर देगा, सब अच्छा ही होगा पापा, ख्याल रखना। डॉट डॉट डॉट। बाप सोचने लगा ही है आज का युग, हम बेटा मांगते हैं बेटी नहीं, पर आज बेटों ने आने से मना किया, जिनके लिए लोन लिया, जिनकी हम किश्तें भर रहे हैं, और बेटी जिसे हमने कभी मान ना दिया, सम्मान ना दिया, वो अपने सभी काम छोड़कर पति के साथ उसके काम काज व बिजनेस की परवाह न करके अपने पति के साथ सिर्फ माँ के लिए आ रही है। बाप फिर से रो पड़ा, कहा बेवकूफ हैं वे लोग जो बेटे की इच्छा रखते हैं, हर तकलीफ में सिर्फ बेटियां ही वक्त पे काम आती हैं। हाय दोस्तों, आज की कहानी यहीं पर समाप्त होती है। ऐसे ही नई नई कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए हम मिलेंगे अगले दिन एक नई कहानी के साथ।